नमस्कार दोस्तों, welcome back to IFSAH foundation. इस वीडियो में मैं बताऊंगा वो कौन से चार वोकल एक्सरसाइजेज हैं जो आपको रोज करने हैं और सिर्फ 15 मिनट में आपको इंप्रूवमेंट फील होगी। मैं आपको ये भी बताऊंगा ये एक्सरसाइजेस दिन में कितनी बार करनी है, इन एक्सरसाइजेस के साथ आपको और कौन सी टेक्निक्स यूज करनी है, ये एक्सरसाइजेस किन किन लेटर में बेनिफिट होंगी, ये सब कुछ वीडियो में बताऊंगा मैं। लेकिन वो बताने से पहले मैं आपको फिर से इनवाइट करूंगा IFSAH फाउंडेशन में। यहां पे आप 90% स्कॉलरशिप में अपनी स्पीच थेरेपी ले सकते हैं। हम इंडिया में one of the lowest fees charge करते हैं और मैं आपको गारंटी देता हूं यूट्यूब में हमसे कम फी कोई नहीं चार्ज करता। आप आइए और हमारी फाउंडेशन को ज्वाइन कीजिए, बिकॉज हम रियल और ऑथेंटिक टेक्निक बच्चों को सिखाते हैं। आपको लिप ब्लॉक आती है, टंग ब्लॉक आती है या Vocal Block आती है, कोई भी ब्लॉकेजेस आपको आते हैं, आप प्लीज हमारे ग्रुप को ज्वाइन कीजिए। यहां पे आपको रियल और एक फ्रेंड के तरह सारे टेक्निक सिखाई जाएगी। तो चलिए दोस्तों, अब हम शुरू करते हैं चार वोकल एक्सरसाइजेस। ये शुरू करने से पहले मैं आपको दो वेरी इंपॉर्टेंट चीज बताऊंगा जो मैं गारंटी देता हूं आपको यूट्यूब में किसी ने नहीं बताया। पहली चीज, हम जब भी ये वोकल एक्सरसाइजेस करते हैं तो साथ में हमें ब्रीदिंग टेक्निक्स भी आनी चाहिए, बिकॉज ब्रीदिंग टेक्निक्स के साथ ही हम ये एक्सरसाइजेस को यूज कर सकते हैं। अगर आप विदाउट ब्रीदिंग सिर्फ ये वोकल एक्सरसाइजेस करेंगे और आपको, आप चाहते हो कि आपके ए ई आई ओ you vowels या दूसरे कॉन्सोनेंट्स में इंप्रूवमेंट आएगी, तो वो नहीं आएगी सिर्फ वोकल एक्सरसाइजेस से। इसकी इफेक्टिवनेस तभी आएगी जब आप ब्रीदिंग के साथ करेंगे। ये ऑलवेज याद रखिए, बिकॉज बच्चे होते हैं, बच्चे सिर्फ वोकल एक्सरसाइजेस करते हैं और वो एक्सपेक्ट करते हैं कि वोकल एक्सरसाइजेस से उनकी वोकल ब्लॉकेजेस ठीक हो जाएंगी। वो नहीं होगा, आपको ब्रीदिंग भी करनी होगी। और दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट चीज, हमारी जो वोकल कॉर्ड्स होती हैं वो गले के अंदर है, तो हम जो भी एक्सरसाइजेस करते हैं हम हमारे हाथों से उसे छू नहीं सकते, तो हमें ब्रीदिंग के साथ वो एक्सरसाइजेस करनी पड़ती है। अगर आपको लिप, लिप में इशू आती है या टंग में इशू आती है तो हम लिप और टंग को छू सकते हैं, राइट। हम बहुत से एक्सरसाइजेस कर सकते हैं जहां पे हम देख सकते हैं कि एक्सरसाइज ठीक हो रही है नहीं हो रही है, स्पेशली लिप और टंग के लिए। बट वोकल कॉर्ड एक ऐसी एक्सरसाइजेस है जहां पे आप हाथों को यूज नहीं कर सकते, आप देख भी नहीं सकते और सब आपको बहुत ही डेलिकेटली करनी पड़ेगी।
तो ये सबसे डिफिकल्ट एक्सरसाइजेस होती है, पर अगर आप डेडिकेशन से करेंगे तो जरूर कर पाएंगे। इसीलिए ज्यादा से ज्यादा लोगों को वोकल ब्लॉकेजेस आती है, because vocal, uh, vocal exercises करना is one of the most difficult task. तो चलिए इस वीडियो में मैं आपको ये चार एक्सरसाइजेस बताऊंगा। चलिए अब शुरू करते हैं। तो दोस्तों आपको ये चार एक्सरसाइजेस करनी है। सबसे पहले है वोकल स्ट्रेचिंग एक्सरसाइज। इसे आप एवरी डे सिर्फ चार मिनट के लिए कीजिएगा। इसके बाद आएगी वोकल स्ट्रेचिंग और स्टेबिलिटी एक्सरसाइज, इसे भी आप चार मिनट के लिए कीजिएगा। इसके बाद आएगी वोकल कोऑर्डिनेशन एक्सरसाइज और फिर आएगी वोकल स्ट्रेंथ एक्सरसाइज। आपको यही चार एक्सरसाइजेस करने हैं अगर आपको वोकल ब्लॉक आती है। पर मैंने पहले ही बोल दिया है ये सारी एक्सरसाइजेस ब्रीदिंग टेक्निक के साथ करनी है। तो मेरी ब्रीदिंग की वीडियो भी देखिएगा, उस पर आप थोड़ी सी एक्सपीरियंस की लाइएगा और फिर ये चार एक्सरसाइजेस कीजिएगा। तो मेरी पहली एक्सरसाइज है वोकल स्ट्रेचिंग एक्सरसाइज। इन vocal stretching exercise once आपकी बॉडी पोस्चर परफेक्ट है, मींस अगर आप खड़े हैं तो आपकी स्पाइनल कॉर्ड स्ट्रेट होनी चाहिए, हेड स्ट्रेट होनी चाहिए, शोल्डर स्ट्रेट स्ट्रेट होनी चाहिए। इसके बाद आपको एक स्टैटिक पोजीशन में खड़ा होना है और फिर वोकल कॉर्ड जो है इसे रोटेट करनी है क्लॉकवाइज और फिर एंटी क्लॉकवाइज। मैं दिखाता हूं अभी। ये मैंने रोटेट किया एंटी क्लॉकवाइज। आप भी मेरे साथ कर सकते हैं। आइए हम साथ में करते हैं। अब मैं क्लॉकवाइज करूंगा। आप इजीली 15 सेकेंड तक कीजिएगा और फिर एक पॉज लीजिएगा। आपको फील होगा कि यहां पे आपकी स्ट्रेचिंग हो रही है। इसे हम वोकल वार्म अप एक्सरसाइज भी बोल सकते हैं, बिकॉज ऑलवेज याद रखिए वॉवल साउंड्स ना गले से आती है, तो आपको अपनी वोकल कॉर्ड को बहुत ही स्ट्रांग करनी होगी। तो ये आपको स्ट्रेचिंग एक्सरसाइज दिन में चार मिनट के लिए करने हैं। इसके बाद आपको अब नेक्स्ट एक्सरसाइज करनी है। ओके दोस्तों, अब मैं अपनी सेकेंड एक्सरसाइज पे आता हूं। यह है वोकल कॉर्ड स्ट्रेचिंग और स्टेबिलिटी एक्सरसाइज। जैसे मैंने आपको पहले ही बोल दिया है, ये सारे एक्सरसाइज आपको ब्रीदिंग टेक्निक्स के साथ करनी है। तो आप मेरी ब्रीदिंग टेक्निक की वीडियो देखिए, वहां पे आप एक्सपीरियंस जब मिल जाए फिर ये वोकल कॉर्ड की एक्सरसाइज कीजिएगा। ये जो एक्सरसाइज है दोस्तों आपको दो स्टेप में करना है। पहले स्टेप में आपको वोकल कॉर्ड की स्ट्रेचिंग लानी है, फर्स्ट स्टेप, और सेकेंड स्टेप में आपको वॉवल साउंड प्रोड्यूस करना है। बट ये दोनों चीज आपको विदाउट पॉज करनी है। बच्चे एक बहुत बड़ी गलती करते हैं, ये दो स्टेप को अलग-अलग करते हैं और बीच में पॉज आ जाती है उनकी। मैं आपको दिखाता हूं ये कैसे करनी है। पहली एक्सरसाइज ये एक्सटेंशन है। आपको पहले एक्सरसाइजेस के बाद यही एक्सरसाइज करनी है चार मिनट के लिए। फर्स्ट स्टेप में कर रहा हूं स्ट्रेचिंग।
ए। आपने देखा मैंने वोकल कॉर्ड की स्ट्रेचिंग करी, फिर विदाउट पॉज मैंने वॉवल साउंड को प्रोलॉन्ग किया, एलोंग किया। आपको भी यही करना है सारे वॉवल साउंड के साथ। चलिए फिर से हम करते हैं। ई। यहां पे बच्चे एक बहुत बड़ी गलती करते हैं, वो पॉज लेते हैं, बिकॉज आवाज जोर से आएगी तो वो पॉज ले लेते हैं, वो ऐसे करते हैं ए। उन्हें लगता है कि स्ट्रांग अगर वॉइस आएगी तब ज्यादा इंप्रूवमेंट होगी, बट, बट यहां पे इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो विदाउट पॉज आनी चाहिए, बिकॉज विदाउट पॉज, पॉज आएगी उसकी मैकेनिक्स ये है कि आपकी जो वोकल कॉर्ड जो वाइब्रेट हो रही है विदाउट पॉज, वाइब्रेट हो रही है, वाइब्रेट हो रही है, वाइब्रेट हो रही है, विदाउट पॉज आपने वो साउंड को प्रोड्यूस किया, तो आपको एक हैबिट आ जाएगी कि वोकल कॉर्ड को कैसे हम कंट्रोल कर सकते हैं। ये एक्सरसाइज एक बहुत इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज है, ये आपको प्रैक्टिस देगी कैसे हम जल्दी बात कर सकते हैं। अगर हम फंस गए, अगर हमें पब्लिक स्पीच देनी है, तो ये कोऑर्डिनेशन क्रिएट कराती है वोकल कॉर्ड और साउंड के बीच में विदाउट पॉज। मैं फिर से करके दिखाता हूं दोस्तों। अब नेक्स्ट साउंड में हम चलते हैं आगे। आई, ये है, मैं आपको गारंटी देता हूं दोस्तों, अगर आप ये एक्सरसाइज करेंगे आपको सबसे ज्यादा बेनिफिट होगा। तो मैंने पहले एक्सरसाइज बता दी है, सेकंड ये वाली एक्सरसाइज है। अब चलिए हम थर्ड एक्सरसाइज की तरफ आगे बढ़ते हैं। हमारी थर्ड एक्सरसाइज है वोकल कॉर्ड कोऑर्डिनेशन एक्सरसाइज। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज है बिकॉज इसमें वोकल कॉर्ड के साथ आपकी जो ब्रीदिंग है वहां भी स्ट्रेंथ आती है, कोऑर्डिनेशन आ जाती है। बहुत ही सिंपल एक्सरसाइज है। आपको इनहेलेशन के बाद वॉवल साउंड को एलोंग करना है स्लोली एंड स्लोली, जितनी लंबी आप कर सके। आपको चेस्ट में भी प्रेशर देना है और थ्रोट में भी प्रेशर देनी है। देखिए कैसे। ए, मेरी दो जगह प्रेशर थी, चेस्ट में थी और थ्रोट में थी। फिर से देखिए, ई, दो जगह है प्रेशर। आपको फील होगा। अगर आपको फील नहीं हो रहा कि आपकी चेस्ट में भी प्रेशर है, थ्रोट में भी प्रेशर है, तो समझ लीजिए आप गलत एक्सरसाइज यूज कर रहे हैं। आपको सही तरीके से करनी है, बिकॉज बच्चे, बच्चे अगर गलत प्रैक्टिस करते हैं तो गलत प्रैक्टिस होती जाती है, जिससे और नुकसान होता है। अगर आपको बेनिफिट चाहिए तो राइट एक्सरसाइज राइट वे में कीजिए। आपको सांस लेके साउंड को एलोंग करनी है। फिर से देखिए, ये भी आपको चार मिनट के लिए करनी है। इससे आपको कोऑर्डिनेशन आ जाएगा। आप जब सांस ले रहे हो, सांस रोक रहे हो, इलोंग कर रहे हो, आपको पता चलेगा, एक एक सेकेंड की वैल्यू आपको पता चलेगी एक्सरसाइज करके। आपको फील होगा कि हाँ आप 10 सेकेंड 20 सेकेंड एक्सरसाइज कर रहे हैं। तो ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज है। और मैं भी आ जाता हूं मेरे फोर्थ एक्सरसाइज पे, वो है vocal cord strength exercise. Very important exercise. अगर आप पब्लिक स्पीच दे रहे हैं, जोर से किसी को कुछ बोल रहे हैं, तो ये एक्सरसाइज आपको करनी जरूरी है। इस एक्सरसाइज में आपको कुछ नहीं करना, इस एक्सरसाइज में आपको कुछ नहीं करना, बहुत ही सिंपल चीज, परफेक्ट हो जाएगी। लिप को स्ट्रेच करनी है ऐसे, लेफ्ट और राइट, ओके। और फिर आपको फू साउंड बोलना है, सिर्फ फू और कुछ नहीं बोलना, ऐसे फू फू फू। इससे आपकी स्ट्रेंथ आएगी, चेस्ट में भी स्ट्रेंथ आएगी, बुलंद आवाज आपकी होगी, आप स्ट्रांगली बात कर पाएंगे। आपको सिर्फ फू बोलना है, फू से आपकी साउंड जल्दी इनिशिएट होगी, इजीली इनिशिएट होगी, और ऊ जो वॉवल साउंड जो एंड में लगी है उससे आपको स्टेबिलिटी आ जाएगी। सिर्फ फू साउंड आपको बोलना है, और सारे साउंड से डिफिकल्ट आपको फील होगी, बट फू बहुत ईजी है। चेस्ट से प्रेशर देनी है आपको, फू फू फू, ये भी चार मिनट करनी है। तो दोस्तों ये जो मैंने चार एक्सरसाइज बताई है ये 16 मिनट्स आपको करनी है, बट ब्रीदिंग टेक्निक के साथ। आप कोस्टर ब्रीदिंग यूज कर सकते हैं, बेली ब्रीदिंग यूज कर सकते हैं, माउथ से ब्रीद ले सकते हैं, नोज से ब्रीद ले सकते हैं, जो भी आपके लिए बेनिफिशियल है। बट ये एक्सरसाइज आपको ब्रीदिंग के साथ करनी है। जैसे मैंने पहले ही बताया था, हम हाथों से छू नहीं सकते, ठीक है, हम देख नहीं सकते, तो हमारी डिपेंड है ब्रीदिंग के ऊपर। हम सारी एक्सरसाइज ब्रीदिंग के साथ कर रहे हैं, तो ब्रीदिंग टेक्निक में एक्सपर्टाइज होनी बहुत जरूरी है। बिकॉज बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं, उन्हें लगता है हम वोकल कॉर्ड की एक्सरसाइज करेंगे तो ठीक हो जाएंगे, पर ऐसा कुछ नहीं होता। आपको वोकल के साथ बाकी सारे टेक्निक्स में भी एक्सपर्टाइज होनी चाहिए। बिकॉज वोकल कॉर्ड से अगर 50% इंप्रूवमेंट आ रही है तो ब्रीदिंग से भी 20% आ रही है, दूसरे टेक्निक से भी 20% आ रही है। ये सारी मिल के एक पैकेज क्रिएट करती है। ओके दोस्तों, तो मैं जानता हूं अगर आप ये प्रैक्टिस करोगे आपको वॉवल साउंड्स में बहुत ही इजी फील होगी। तो आप मेरे नेक्स्ट वीडियो की जरूर देखिएगा, जहां पे मैं टंग और लिप एक्सरसाइज के बारे में बताऊंगा। तब तक के लिए have a nice evening, have a nice day, bye bye.